Hello everyone, welcome to my channel. तो कल से है नवरात्रि स्टार्ट और मैंने जो है वो आज रात में अपना ये दरबार जो है वो सजा लिया है। तो ये बेसिकली साड़ी है ग्रे और पीछे जो आप ब्लू देख रहे हैं ना वो वाला। तो मैंने पल्लू को काट दिया और देन साड़ी अलग कर ली क्योंकि ये मैं पहनती नहीं थी। और यहाँ पर मैंने ये वेलवेट वाला बिछा दिया है, यहाँ मैं कलश स्थापित करूँगी। Then यहाँ पर मैंने जोत के लिए स्पेस छोड़ा है। तो पीछे का बैकड्रॉप मुझे थोड़ा सा कम अच्छा लग रहा है क्योंकि वो ब्लू, डार्क ब्लू के साथ जा नहीं रहा है, तो मे बी मैं वो चेंज कर दूँ। और जिस पर मेरी टीवी रखी थी ना, मैंने उसी पर, उसी जो मेरी अलमीरा है तो छोटी छोटी जो है उन पर ही मैंने जो है वो मंदिर अपना जो है वो सजा दिया है।
अभी मैंने जो है वो चावल कलर किए हैं, तो ग्रीन, येलो और ये ना मेरे पास पहले से कलर था तो ये कुछ कुछ सेम हो गए हैं। ये रेड है, ये हल्का सा ऑरेंजिश है, पर बहुत हद तक सेम ही लग रहे हैं। तो ये चार कलर जो है मैंने कर दिए हैं। सूखेगा तो मैं अभी जो है वो अष्टदल कमल बना कर रख दूँगी।
जय माता दी दोस्तों, आप सभी को नववर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज है गुड़ी पड़वा और बस मैं Mata rani का shringar कर रही हूँ। तो इस बार बहुत ज़्यादा मुश्किल हुआ सब कुछ ही करना, क्योंकि अब krishiv चलने वाला हो गया है ना, तो बहुत ज़्यादा मुसीबत हो जाती है। हर चीज़ खींचता है, हर चीज़ को पकड़ता है, जहाँ मैं जाऊँगी वहाँ जाता है। तो मुझे ही पता है कि मैंने ये सब चीज़ें कैसे कर पाई हूँ। इवन मुझे लग रहा था मैं ड्रेस भी नहीं बना पाऊँगी, पर मैंने जो है वो बहुत ही हिम्मत करके ड्रेस भी बना दिया है। और बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रहा था वो, पता है, मतलब बार बार कपड़ा खींचता है, मशीन पे आता है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। पर Mata rani की कृपा से सब कुछ हो गया। पहले मेरे मन में था कि मैं दरबार इस बार नहीं लगा पाऊँगी, अलग से मंदिर में ही विराजमान रखूँगी Mata rani को, पर क्योंकि हर साल जो चीज़ आप करते हो ना, तो दिल वैसा ही करता है कि अच्छे से सब कुछ सेलिब्रेट करो। और मैं तो हमेशा ही जन्माष्टमी, नवरात्रि सब कुछ अच्छे से करती हूँ, तो मेरा था कि नहीं मैं करूँगी। और ये मैंने बहुत ही सुंदर सा लहंगा बनाया है, इस पर पिंक कलर के फ्लावर लगाए हैं और पैरेट ग्रीन कलर का लहंगा है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, सामने से बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अभी कैमरे में ना उतना ज़्यादा कैप्चर नहीं हो रहा है। तो बस मैं shringar का ही वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आज पूजा की विधि पूरा नहीं शेयर कर पाऊँगी क्योंकि ऑलरेडी मैं बहुत लेट हो गई हूँ और krishiv एक बार उठ गया तो कुछ नहीं हो पाएगा। तो ये मैं Mata rani के लिए सेट लेकर आई थी। एक टिप मैं आपको देना चाहूँगी कि जब भी आप Mata rani का shringar या कृष्ण जी का shringar, अगर बड़े विग्रह हैं आपके पास तो करो ना, तो पूजा वाली दुकान से shringar का सामान लेने से बेटर है आप वहाँ से ज्वेलरी लो जहाँ से आप अपने लिए लेते हो। देखिए थोड़ी छोटी चूड़ी और बिंदी वो सब तो आप ले सकते हो पूजा वाली दुकान से, अदरवाइज़ ज्वेलरी जो है ना, ये अगर आप स्ट्रीट मार्केट से लोगे, अगर आपके घर के पास लगता है या जहाँ से हम लोग अपनी ज्वेलरी लेते हैं वहाँ से लोगे तो आपको सस्ती पड़ेगी। और अगर आप मतलब पूजा वाली शॉप से लोगे ना तो वो आपको बहुत महँगी देते हैं। मतलब चार सौ, पाँच सौ छः सौ ऐसे रेंज में देते हैं। तो मैं कभी भी भगवान के लिए, चाहे केशव हुए, चाहे माता रानी हुई, मैं सबके लिए ज्वेलरी जो है वो स्ट्रीट मार्केट से ही लेती हूँ और मुझे काफ़ी सही रेट में जो है वो मिल जाती है। तो इस बार मैं इस तरीके से ना ये कर्ल वाले हेयर लेकर आई थी कि आ, कुछ तो मैं केशव के करूँगी पर केशव के नहीं किया मैंने माता रानी का ही जो है वो फिर मैंने सोचा इन्हीं का हेयर स्टाइल बना देती हूँ। तो थोड़ा सा डिफरेंट हुआ पर बाद में अच्छा लग रहा था। मैंने हेयर पिन्स वगैरह जूड़ा पिन वगैरह लगा के सेट कर दिया था। और इस बार मैं सबके कपड़े नहीं बना पाई हूँ। अब मैंने सोचा है कि मतलब बहुत टाइम से ऐसा ही है कि जिसका त्यौहार उसी के लिए कपड़े, वरना बहुत ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं। अच्छा एक चीज़ और मुझे माता रानी का मांग टीका कहीं नहीं मिल रहा था तो ये हथफूल मैंने परचेज़ किया था सौ रुपये का, जो हम लोग पहनते हैं, वो हथफूल जो है वो मैंने इस तरीके से दिमाग में आया मेरे की मांग टीका की तरह हम इनको पहना सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, पीछे जो है वो चंद्रिका है, जो मेरे पास पहले से थी, वो मैंने लगा दी। अब मैं आपको सबका श्रृंगार दिखा देती हूँ। तो ये हमारे प्यारे से केशव, इन्हें मैंने पहनाई है येलो कलर की ड्रेस और बहुत ही अद्भुत सा इनका श्रृंगार हुआ है। ये पीछे मैंने नेक पीस लगाया हुआ है। बहुत अच्छा लग रहा है, मैं श्रृंगार बिल्कुल भी रिकॉर्ड नहीं कर पाई क्योंकि कृषि उठ गया था, कुछ भी नहीं हो पाया, ना पूजा रिकॉर्ड हो पाई। पूजा भी मैं, हम लोग ही जानते कैसे करी। और ये शिव परिवार मेरी बहन ने गिफ्ट दिया है केशव, krishiv की बर्थडे पर इस बार। तो ये हमारे साथ है, मेरे पास शिव परिवार ही नहीं था, बाकी ऑलमोस्ट सारे ही भगवान जो है वो जो जिनकी पूजा हम करते हैं वो हैं ही मेरे पास। और ये पीछे का बैकड्रॉप मैंने चेंज कर दिया था, ये मैं पिंक कलर का ना कपड़ा लाई थी माता रानी की ड्रेस बनाने को। बाद में मुझे याद आया कि अरे ये तो कपड़ा रखा हुआ होगा तो ये ब्लू के साथ ज़्यादा अच्छा लग रहा था तो मैंने ये लगा दिया है। और यहाँ पर अष्टदल कमल मैंने बना दिया था रात में ही, और ये मैं एक आर्टिफिशियल माला लेकर आई हूँ, नीचे ओरिजिनल भी लगाई है, पर ये आर्टिफिशियल है कि नौ दिन अपना लगा रहेगी, बहुत ज़्यादा सुंदर लग रही है, एकदम ओरिजिनल की तरह है। तो कुछ इस तरीके से दरबार मैया का सज गया है और ये अखंड जोत मैं नई परचेज़ करके लाई थी। आ, हो गया थोड़ा टाइम पर जलाई आज पहली बार ही है मैंने, इसका मुझे कहीं भी ग्लास नहीं मिल रहा है। यहाँ मैंने सोलह श्रृंगार का सामान लिया है जिसमें सारी ही चीज़ें हैं, गोल्ड का भी चीज़ रखी है, एक सिल्वर भी रखी है, सब चीज़ें जो है वो मैंने रख दी हैं। साड़ी वाड़ी नहीं रखी है, श्रृंगार पूरा रख दिया है मैंने। तो कुछ इस तरीके से दरबार जो है वो तैयार हुआ है। और जो नीचे आप ओम वाला देख रहे हो ना, ये मैंने मीशो से मंगाया था और बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो आपको कैसा लगा आज का ये दरबार ज़रूर बताइएगा। और आज एक बहुत अच्छी चीज़ है, krishiv जो है वो गुड़ी पड़वा के दिन ही पैदा हुआ था, तो बेसिकली आज भी उसका जन्मदिन है, तो आज भी मैं उसका जन्मदिन सेलिब्रेट कर रही हूँ। और हम लोग उसको शाम में लेकर गए थे भोले बाबा के मंदिर, जहाँ पे पार्वती जी भी हैं। तो मेरा मन था कि माता रानी के मंदिर में जाऊँ, पर यहाँ बेसिकली कोई ऐसा माता रानी का मंदिर नहीं है, मतलब भोले बाबा गणपति जी का मंदिर है पर माता रानी का नहीं है। ये मैंने बनाया था केक krishiv के लिए, तो बस यहाँ पर हम उसका बहुत ही छोटू सा बर्थडे सेलिब्रेशन कर रहे हैं, क्योंकि krishiv गुड़ी पड़वा वाले दिन हुआ था, तो ये मैं हर साल ही करने वाली हूँ। और खोए का मैंने केक बनाया था, मिल्क केक जो मैं बनाती हूँ केशव की बर्थडे पे भी वही मैंने बनाया था।
ये बस मैं कट करवा दे रही हूँ कि krishiv से, देन उसके बाद हम उठा के रख देंगे और ये डेली के भोग में जो है वो काम में आएगा। अभी अगर मैं झूठा कर दूँगी ना तो फिर पूरा ही झूठा हो जाएगा और फिर हमारे किसी काम का नहीं रहेगा। तो ऐसे मैंने कट करवा दिया था krishiv से, इसके पीसेस कटवा दिए थे। देन उसके बाद हम इसको डेली में भोग में जो है वो ले लेंगे। तो बस पहले krishiv का, केशव का, krishiv और केशव एक से नाम है, बड़ा कन्फ्यूज़न होता है मुझे। केशव का भोग लगा दिया, देन उसके बाद थोड़ा सा कटोरी में लेके इसको चखवा दूँगी। तो बहुत अच्छा दिन है मेरे लिए। तो आज की krishiv गुड़ी पड़वा वाले दिन पैदा हुआ था, इतना बढ़िया दिन है और ये हमेशा याद रहेगा। मतलब बहुत सारी तिथि पे बच्चे जैसे होते हैं ना तो नहीं याद रहता है, पर गुड़ी पड़वा ऐसा दिन है ना, मैं कभी भूलूंगी ही नहीं कि कौन सी तिथि कौन सा क्या वाला। तो बहुत ही अच्छे से जो है वो सब कुछ हो गया है। और बस इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं एंड। आई होप आपने वीडियो एंजॉय किया होगा। पसंद आए हो तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलती हूँ अगली वीडियो के साथ। टिल देन बाय बाय, जय माता दी।